So, here we are again. Wow, what a response on my Bitcoin video. मुझे 4000 से भी ज्यादा कमेंट्स मिले और उससे भी ज्यादा शेर्स. लेकिन इस बार कमेंट्स में सरिफ एप्रिसेशन के साथ साथ सवलात की भरमार भी थी. And let me tell you, मैंने एक-एक कमेंट को चेक किया है जो मुझे मेरे पेज और यूट्यूब चैनल पर मिला और पाकिसान इंसाइडर के फेस्बुक पेज पर. So, ये विडियो टोटली डेडिकेटेड है उन सावलात के जवाबात पर जो आप लोगों ने किये. मैं सारे सवलात का जवाब तो नहीं दे सकता, लेकिन most common questions की list बढ़ाई ही है and I will try to address those questions in the video. पहला सवाल, क्या Bitcoin या Cryptocurrency लीगल है? कोई भी Cryptocurrency इस वक रेगुलेटेड नहीं है. नॉर्मल सी ही बात है, जब कोई Central Bank ही नहीं बीच में, तो रेगुलेट कैसे किया जाए? ये एक बहुत ही एहम सवाल है, जो especially Banks and Financial Institutes को बहुत तंग कर रहा है. क्योंकि Decentralized Currency का मतलब के Banks का धंदा खत्रे में. इसलिए Finance के लोग Bitcoin या Cryptocurrency के बारे में बहुत skeptical हैं. Financial Institute से वाबस्ता हैं, लेकिन अगर आप Winklevoss Brothers को देखेंगे, जो IT से वाबस्ता हैं, जो पिछले हफ़ते Bitcoin के सबसे पहले billionaire बन गए. I'm talking about billion dollars here. दूसरा सवाल, रात के तीन बजे मैं कैसे Bitcoin से purchase करूँगा? यानि उनको कैसे hard cash में convert करवाऊंगा? यानि उन्हें use कैसे किया जाएगा? या हम इसको cash कहां से करवाएंगे? ये point बहुत से लोगों ने घलत समझा. Let me clarify. Bitcoin एक currency है जो worldwide accept होगी. इसका मतलब ये है कि इसको convert करवाने की जरूरत नहीं. रात के 3 बजे ये 4 आप अमेरिका में हों या पाकिस्तान में. आप shopper जाएंगे, चीजे खरीदेंगे और shop वाले को Bitcoin में ही पे करके घरा जाएंगे. एक मिसाल देता हूँ. हमने ये credit card के साथ देखा है. जब credit card new market में आये थे, तो बहुत ही कम shops इसको accept करती थी. तो आपको जरुवत ही नहीं रहेगी hard cash की. तो फिर आप shopper जाएं, या online purchase करें, Bitcoin से pay करें and you're good. मतलब कि इसको cash करवाने की जरूवत नहीं. तीसरा सवाल, क्या IQ option eToro में invest करना सही है? ये जवाब थोड़ा सा मुश्किल होगा, but I'll try. एक्चुली IQ option या eToro वगेरा में, आप cryptocurrency trade करते हैं. जितनी मेरी understanding है इन platforms की, कि आप कुछ own नहीं करते. आप सिर्फ orders देते हैं IQ को, कि वो आपके behalf पर purchase करें या sell करें. लेकिन आप खुद कुछ own नहीं करते. means कि आपने 10 Bitcoin IQ पर buy किया, तो ना तो वो आपको wallet में मिलते हैं और ना ही किसी exchange में. बस वो आपको नजर आते हैं. अगर आपको Bitcoin transfer या किसी को भेजना चाहते हैं, तो वो भी नहीं हो सकता. आपको deal close करनी पड़ती है, अगर आपको आपके पैसे वापिस चाहिएं थो. मेरी personal recommendation ये है, कि trading desk IQ या e-toro वगएरा के बजाए, खुद का wallet लिया जाए, और वहाँ Bitcoin या crypto currency रखे. बट ये मेरा अपना personal opinion है, आप अपने पैसे के जिम्मेदार खोदा हैं. सवाल no.4, अगर दुनिया का internet ही बन हो गया, तो हमारे पैसे भी ढूब जाएंगे, क्योंकि crypto currency तो online होती है. ये बहुत बचकाना सवाल है, लेकिन insecurity create करता है. आप थोड़ा लेट हो गया इस सवाल को पूछने में, क्योंकि आपको ये सवाल तब करना चाहिए था, इंटरनेट की खताम होने से सिर्फ bitcoin को ही नहीं, हर चीज़ को खतरा है. पांचवा सवाल, क्या bitcoin के negative points में है, क्या ये future की currency बन सकती है? यहां मैं थोड़ा technicalities में जाऊंगा, जब bitcoin का आगाज हुआ, तो कहा गया कि transaction 10 minute में होंगी maximum, यानि कि मैं पैसे फिज़ूँगा और 10 minute में दूसरे शख्स को मिलेंगी, लेकिन जैसे जैसे लोगों ने इसको इसको इस्तमाल करना शुरू किया, तो अंदाजा हुआ कि आज की तारीख में bitcoin तकरीबन एक घंटा तक ले जाता है transfer होने में, which is not good at all, क्योंकि bitcoin आया ही इसलिए था market में कि जल्दी पैसे transfer किये जाएं, तो bitcoin के साथ scalability का issue है, इसी वज़ा से market में bitcoin के लावा और भी cryptocurrencies हैं जो के bitcoin से बहतर हैं, और कुछ तो minutes में transfer होती हैं, जिनमें से सबसे उपर Ethereum, Litecoin, Iota, Ripple, Dash वगएर हैं, चटा सवाल, क्या bitcoin hack हो सकता है, जितनी hacking की understanding अभी है, उससे तो यही अंदाजा होता है, कि blockchain को hack करना बहुत ही मुश्किल है, और तकरीबान नामुम्किन, लेकिन wallet hack हो सकता है, या exchange account, सो मैं आपको बहुत ज़्यादा तंबी करूँगा, कि अगर आप कोई भी wallet यूज़ करते हैं, तो उसको बहुत secure रखें, अगर आप चाहते हैं, कि online आपकी information को कैसे secure रखा जाए, तो मुझे comment में बताए, and I will do a video for it, साथवा सवाल, कहा जाता है कि transactions track नहीं हो सकती, लेकिन ledger maintain करने वाले तो हर account and amount पर नज़र रखते हैं, ये कैसे possible है, मैंने अपनी वीडियो में बताया है कि ledger सुर्फ account number लिखते हैं, पर उन account number के पीछे कौन है, ये किसी को नहीं पता होता, मेरा मतलब ये कि ledger ये लिखेगा कि इस account number से, इस account number पर 500 BTC transfer हुए, लेकिन किसके account से किसके account पर गया है, ये को नहीं जानता, आठवा सवाल, अगर कोई शख्स Bitcoin ये Cryptocurrency में इन्वेस्ट करना चाहता है, तो वो क्या करें, अगर कोई Cryptocurrency में इन्वेस्ट करना चाहता है, तो उसे कम असकम दो accounts open करने होंगे, एक wallet, मैं recommend करूंगा कि blockchain.info का wallet अच्छा है, वो लोग 2 step verification भी देते हैं, जिससे account ज्यादा secure होता है, दूसरा आपको चाहिए है exchange account, यहां मेरे पास recommendation नहीं है, कोई exchange पाकिसान में, तो बہتर है कि आप अपनी research खुद करें, so mainly आप अपने पैसे अपने exchange account में deposit करेंगे, और exchange आपको उतने पैसों के Bitcoin ये Litecoin ये जो भी currency आप purchase करना चाहरे हैं, वो दे देगी, then आप उ exchange account से Bitcoin को अपने wallet में transfer कर सकते हैं, hope कि जो सवलात आपके जहन में हो, उसका जवाब आपको मिला हो, यूट्यूपर में हर Wednesday को Q&A session रखता हूँ, जिसमें direct सवलात का जवाब देता हूँ, इसी वीडियो की तरह, अगर आपके पास और भी सवलात हैं, तो मुझे यूट्यू